गाइस तो आज मैं आप लोगों के लिए syllubus of Maths का लेके आई जो कि क्लास 11th के लिए है CBSE BOARD का सेशन 2022 का 23 के लिए, और जो कि आपका 80 मार्क्स कैरी करता है और आपका प्रोजेक्ट जो आपका 20 मार्क्स कैरी करता है। तो आइए यहाँ पर देखते हैं जो कि आपके डिलीट हो गए, मैं वो आपको बताती जाऊँगी, उसके अलावा आपको सब पढ़ना है। तो चैप्टर वन में आपके सेट्स में आपका पावर सेट्स पूरा डिलीट हो गया, जो कि पेज नंबर ट्वेल्व पे है। उसमें से आपका एक्सरसाइज में से आप देखें तो एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री में से आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पूरा डिलीट हो गया है। और chapter number two relation and functions में से आपका कुछ भी डिलीट नहीं आया, जैसा ओवरऑल चैप्टर है वैसा ही आएगा आपका। Chapter number three trigonometric functions में से आपका ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस डिलीट हो गया है, जो कि पेज नंबर सेवेंटी फोर पर है एक्सरसाइज थ्री पॉइंट फोर में। और चैप्टर नंबर फोर में पी एम आई ये आपका पूरा डिलीट हो गया है चैप्टर, तो ये पूरा क्रॉस हो जाएगा आपका। और chapter number five complex numbers and quadratic equation में से आपका पोलर फॉर्म और क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये आपका डिलीट हो गया है। और मिसलेनियस और इसमें से आपकी फाइव पॉइंट थ्री पूरी डिलीट हो गया है, जिसमें आप मिसलेनियस में से आपके question number five six seven eight और नाइन ये आपके डिलीट हो गया है। वहीं आगे चैप्टर नंबर सिक्स में से लीनियर इनइक्वालिटीज़ में से आपका graphical solution of linear inequalities in two variable वाला टॉपिक डिलीट हो गया है, जिसमें से आपका जो कि पेज नंबर वन ट्वेंटी थ्री पर है, जो कि आपकी एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टू और सिक्स पॉइंट थ्री पूरी डिलीट हो चुकी है। वहीं बात करें आगे चैप्टर नंबर सेवन में परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, उसमें से आपका कुछ भी डिलीट नहीं हो हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, आपके आगे पढ़ाई के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर रहता है। और चैप्टर नंबर एट में आपका बाइनोमियल थ्योरम में से आपका general and middle term delete हो गया, जो कि पेज नंबर वन सिक्सटी सेवन में है, जो एक्सरसाइज आपकी एट पॉइंट टू पूरी डिलीट हो चुकी है। और वहीं आगे चैप्टर नंबर नाइन में आपका sequence and series, sequence and series में से आपका एपी जो कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन डिलीट हुआ है आपका, जो पेज नंबर वन एटी वन है, जो कि आपकी एक्सरसाइज नाइन पॉइंट टू है, और जिसमें आपका जो भी आपके एपी रिलेटेड क्वेश्चन है वो सारे डिलीट हो गए हैं। और वहीं मिसलेनियस में से भी एक्सरसाइज में से आपके एपी रिलेटेड सारे क्वेश्चंस डिलीट हो चुके हैं। और आगे आपका चैप्टर नंबर टेन में से स्ट्रेट लाइन में से आपका नॉर्मल फॉर्म जो कि आपका पेज नंबर टू सेवनटीन पे है वो डिलीट हो गया। और जनरल इक्वेशंस ऑफ लाइन जो कि पेज नंबर टू ट्वेंटी पर है ये भी आपका पूरा डिलीट हो गया है। और आगे आपका distance between two parallel lines जो कि पेज नंबर टू टू सिक्स पर है ये भी पूरा डिलीट हो चुका है। कोनिक सेक्शन जो आपका चैप्टर नंबर इलेवन है उसमें से आपका कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है। और चैप्टर नंबर ट्वेल्व में से introduction to three D chapter में से आपका सेक्शन फॉर्मूला डिलीट हो गया है, जो कि आपका एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट थ्री भी पूरी डिलीट हो गया है, मिसलेनियस क्वेश्चन नंबर फाइव भी।
आगे आपका चैप्टर नंबर थर्टीन में लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स में से आपका कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है। और chapter number fourteen mathematical reasoning है आपका पूरा ही डिलीट कर दिया गया है। और चैप्टर नंबर फिफ्टीन में से स्टेटिस्टिक्स में से आपका analysis of frequency distribution page number three seventy three पर आपका डिलीट हुआ है ये वाला टॉपिक और एक्सरसाइज फिफ्टीन पॉइंट थ्री पूरी डिलीट हो गई मिसलिनियस का क्वेश्चन नंबर सिक्स भी डिलीट हो गया है। इसी तरह आपका question number chapter number sixteen में से आपका प्रोबेबिलिटी में से रैंडम एक्सपेरिमेंट आउटकम्स ये टॉपिक डिलीट हो गया। आपका सैंपल स्पेस ये भी पूरा डिलीट हो गया, जो कि एक्सरसाइज आपकी सिक्सटीन पॉइंट वन ये भी पूरी डिलीट हो गई है। तो एक बार आप देख सकते हैं क्या क्या डिलीट हुआ है क्या क्या नहीं। और इसके अलावा जो भी आपका है वो सारा आपके एग्ज़ाम में आ रहा है, सारी एक्सरसाइज। तो ये इसी तरह से आपका कुछ syllubus है। तो thank you so much for watching.